Hello friends and welcome to our channel CreateGhar and our next video. मेरा नाम है प्रभात। आज का हमारा टॉपिक है CREATING STAIRS BY SKETCH। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लास्ट वीडियो में हमने देख लिया था STAIRS को हम कैसे बनाते हैं with the help of component. इस बार हम देखेंगे how to make STAIRS या how to create STAIR by SKETCH। यहाँ पे हम STAIRS की टू डी ड्राइंग को पहले ही क्रिएट करके रख लेते हैं और उसके बाद हम SKETCH के हेल्प से STAIR उस पर बहुत ही ईजिली बना लेते हैं। यहाँ पे क्या होता है कि जब भी आप कंपोनेंट की हेल्प से STAIR को क्रिएट करते हो तो हमें यहाँ पे राइजर अगर चेंज करना है तो वो हम चेंज करते हैं, हमें ट्रेड चेंज करना पड़ता है जो कि हमारे अकॉर्डिंग अगर नहीं होता है तो, तो ये सारी चीज़ें हमें चेंज करनी पड़ती हैं। इसके साथ साथ और भी चीज़ें हमें चेंज करनी पड़ती हैं। बट SKETCH में क्या होता है, आपके जो STAIR की टू डी ड्राइंग है आपको सिंपली उसी के ऊपर अपनी STAIR को बहुत ही ईजिली क्रिएट कर देना है। अगर आपके पास टू डी ड्राइंग नहीं है, आपने पहले से ही क्रिएट नहीं करी है, तो भी आप SKETCH के हेल्प से कैलकुलेट करके अपनी STAIR को बना सकते हो। बट अगर आप टू डी ड्राइंग को पहले क्रिएट कर लेते हो कैलकुलेट करके तो वो ज़्यादा ईजी रहेगा आपके लिए। आपको सिंपली क्या करना है, SKETCH करना है, उसी के ऊपर एक लेआउट बनाना है और आपका STAIR बहुत ही जल्दी रेडी हो जाएगा। अभी यहाँ पे मैंने एक टू डी ड्राइंग STAIRS की पहले से ही बना रखी है जो कि अभी हम अपने प्रोजेक्ट के अंदर इंसर्ट कराएंगे। तो जल्दी से हम इंसर्ट करा लेते हैं अपने प्रोजेक्ट को। तो अभी जैसा कि आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, हमारा जो प्रोजेक्ट था यानी कि टू डी ड्राइंग्स STAIRS की, वो सारी यहाँ पे इंसर्ट होके हमारे पास आ गई हैं। यहाँ पे आपको ये तीन डिजाइन दिख रही होंगी, एक है स्ट्रेट, एक है एल शेप और एक है यू शेप की। तो ये सारी मैंने एक ही प्रोजेक्ट के अंदर क्रिएट करी थी, तो वो सारी एक साथ यहाँ पे इंसर्ट होके हमारे पास आ गई। अब हमें करना क्या है, with the help of SKETCH हमें यहाँ पे STAIRS को क्रिएट करना है, इन तीनों को, स्ट्रेट, एल शेप और यू शेप को। तो वो हम करते हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं, सारी हम वॉल्स को क्रिएट कर लेते हैं। वॉल्स का साइज जो मैंने यहाँ पे दिया था वो 9 इंचेस दिया था, बट हम यहाँ पे क्या है 80 इंचेस वॉल लेके चलते हैं, क्योंकि अभी हम वैसे तो कोई प्रोजेक्ट नहीं बना रहे, वो मैं बस आपको एक्सप्लेन करने के लिए बना रहा हूँ। तो हम यहाँ पे 8 इंचेस की ही वॉल ले लेते हैं। मैं यहाँ पे वॉल्स को क्रिएट कर देता हूँ। तो अब हमने यहाँ पे अपनी सारी वॉल्स को क्रिएट कर लिया है। हम थ्री डी व्यू में जाएंगे। तो अभी जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, हमने अपनी सारी वॉल्स को क्रिएट कर लिया है। उसके बाद अब हमें करना क्या है, हमें अपने STAIRS को यहाँ पे क्रिएट करना है with the help of SKETCH। तो हम पहले स्ट्रेट वाले से स्टार्ट करते हैं। तो हम वापस से जाएंगे लेवल 1 पे। लेवल 1 पे जाने के बाद आर्किटेक्चर टैब और उसके बाद STAIR वाले ऑप्शन पे नीचे एरो पे क्लिक करेंगे और उसके बाद हम सेलेक्ट करेंगे STAIR BY SKETCH को। तो हमने एरो पे क्लिक किया, STAIR BY SKETCH। Click करने के बाद मॉडिफाई पैनल के अंदर हमें यहाँ पे कुछ ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि पहला है रन, उसके बाद बाउंड्री और उसके बाद एक है राइजर। हमें करना क्या है, यहाँ पे हमें पहले तो STAIR की बाउंड्रीज को सेलेक्ट करना है, उनका एक लेआउट बनाना है। कैसे, चलिए देख लेते हैं। हमने बाउंड्री पे एक बार क्लिक किया। क्लिक करने के बाद राइट साइड में हमारे पास ये टूल ओपन होके आ गए। तो हम यहाँ पे ले लेंगे लाइन टूल को। हमने लाइन टूल को एक्टिवेट किया। एक्टिवेट करने के बाद अब हमें यहाँ पे अपनी STAIRS की बाउंड्रीज को क्रिएट करना है, जो कि कौन सी हैं, ये वाली है और उसके बाद ये वाली है, क्योंकि ये जो स्टेयर है ये हमारी बिल्कुल स्ट्रेट है, तो इसकी जो बाउंड्री लाइंस होंगी वो यही दोनों होंगी। तो हमें करना क्या है, हमें इसी के ऊपर आउटलाइन बनाना है। तो हमने इस कॉर्नर पे एक बार क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक बार क्लिक किया, ठीक है। तो हमारी जो ये वाली बाउंड्री लाइन थी ये आपको दिख रही होगी येलो कलर में, ठीक है। तो यानी कि इस पे हमने लाइन को क्रिएट कर लिया है। उसी तरह अब हमें ऊपर वाली लाइन को भी क्रिएट करना है, तो हमने यहाँ पे भी ये लाइन को क्रिएट कर दिया। अब ऊपर वाली नीचे वाली दोनों लाइन येलो कलर में हो गई, ठीक है। उसके बाद अब हमें यहाँ पे अपने राइजर्स को मार्क करना है, तो हमने राइजर पे क्लिक किया। उसके बाद अब हम यहाँ से चूज कर लेंगे पिक लाइन वाले ऑप्शन को, तो हमने इस पे एक बार क्लिक किया। क्लिक करने के बाद पिक लाइन वाला ऑप्शन हमारे पास आ गया। अब हमें करना क्या है, हमें लाइन को नहीं क्रिएट करना है, हमें सिंपली जो लाइन यहाँ पे बनी हुई है हम पे उन पे एक एक बार क्लिक करते हुए जाना है, सिंपल। तो हमने इस पे एक बार क्लिक किया, हमारी लाइन अपने आप ही यहाँ पे क्रिएट हो गई with the help of pick line. तो हमने फिर से इस पे सेलेक्ट, इसी तरह हम सभी लाइनों पे एक एक बार क्लिक कर देंगे। अभी जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, जो लास्ट वाली लाइन थी मैंने इस पे जैसे ही क्लिक किया तो ये यहाँ से लेके ये पूरी लाइन सेलेक्ट हो गई है। तो इसको आप जरूर ध्यान देना कि जब कभी भी ऐसा हो तो आप इस लाइन को ट्रिम कर देना, वरना आपकी स्टेयर नहीं बनेगी यहाँ पे। तो हमने इस लाइन को यहाँ पे जो एक्स्ट्रा लाइन थी उसको ट्रिम कर दिया। ट्रिम करने के बाद सिंपली टिक, टिक करने के बाद थ्री डी व्यू। अभी जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, हमारी जो स्टेयर थी वो हमारे पास यहाँ पे क्रिएट होके आ गई। अभी वॉल की जो हाइट है वो यहाँ पे बहुत ज्यादा है तो इसलिए समझ में नहीं आ रहा है, तो हम जल्दी से वॉल की हाइट को भी कम कर देते हैं। तो हमने सभी वॉल्स को एक साथ सेलेक्ट कर लिया, उसके बाद हमने हाइट दे दी यहाँ पे टेन फीट। अभी जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि हमारी जो स्टेयर थी, straight stair with the help of sketch बहुत ही इजीली हमारे पास क्रिएट होके आ चुकी है। इसी तरह अब हम क्रिएट करेंगे एल शेप वाले स्टेयर को, यानी कि सेकंड वाले को। तो फिर से हम लेवल वन पे जाएंगे, उसके बाद स्टेयर वाले ऑप्शन, STAIRS BY SKETCH, फिर हम क्लिक करेंगे बाउंड्री पे। बाउंड्री पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आप लाइन टूल को एक्टिवेट कर लो। उसके बाद अब हमें करना क्या है, हमें यहाँ पे अपनी बाउंड्रीज को क्रिएट करना है। सबसे पहले तो हमारी यहाँ पे बाउंड्रीज अब क्या होंगी, अभी तो स्ट्रेट थी, अब हमारी जो बाउंड्री होगी वो कुछ इस तरह से होगी एल शेप में, जैसे कि हमारी स्टेयर यहाँ पे बनी हुई है। और आपको एक चीज और ध्यान रखना है कि जब भी आप अपनी बाउंड्रीज को क्रिएट करो तो इनको क्लोज नहीं रखना है, ना तो स्टार्टिंग वाले पॉइंट से ना ही एंड पॉइंट से। आपको सिर्फ लेफ्ट राइट वाली साइड्स को ही सेलेक्ट करना है, ठीक है, जो कि हमारी ये लाइन और ये लाइन है, ठीक है। तो हमने लाइन टूल को यहाँ से सेलेक्ट कर लिया था। उसके बाद अब हम यहाँ पे अपनी बाउंड्रीज को क्रिएट करेंगे। तो हमने इस कॉर्नर पे एक बार क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे और उसके बाद इस वाली लाइन को हमने यहाँ पे क्लिक कर दिया। तो ये लाइन हमारे पास आ गई, यानी कि ये बाउंड्री हमारे पास क्रिएट हो गई। उसके बाद अब ये वाली बाउंड्री, तो हमने इसको यहाँ पे क्रिएट कर दिया। तो ये बाउंड्री हमारे पास यहाँ पे क्रिएट होके आ गई। उसके बाद अब हमें करना क्या है, हमें यहाँ पे अपने राइजर्स को क्रिएट करना है। तो हमने राइजर पे एक बार क्लिक किया। क्लिक करने के बाद अभी हमने क्या किया था, यहाँ से पिक लाइन वाले ऑप्शन को सेलेक्ट किया था, जिससे बहुत ही इजीली लाइन अपने आप ही क्रिएट हो जाती है। तो हमने राइजर को सेलेक्ट करने के बाद अब हम पिक लाइन वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद अब हमें करना क्या है, यहाँ पे अपने राइजर्स को सेलेक्ट करना है और लाइंस को सेलेक्ट करना है। तो हमने इस लाइन पे एक बार क्लिक किया जो कि हमारा राइजर है। उसके बाद फिर ऐसे ही हम सारी लाइंस पे यहाँ पे एक एक बार क्लिक करते हुए चले जाएंगे।
अभी यहाँ पे हमने अपने बाउंड्रीज को क्रिएट कर लिया, जितने राइजर थे हमारे पास हमने उन सभी को यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद सिंपली प्रेस टिक, यानी कि ऊपर जो टिक वाला ऑप्शन है उस पर एक बार क्लिक कर दें। टिक करने के बाद हमारी जो स्टेयर थी वो यहाँ पे हमारे पास बन के आ जाएगी। उसके बाद अब चलते हैं थ्री व्यू में। अब जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि हमारी जो स्टेयर थी वो बहुत ही easily with the help of sketch हमारे पास यहाँ पे बन के आ चुकी है। अभी यहाँ पे क्या है कि जो भी STAIRS मैंने यहाँ पे क्रिएट करी है, straight, L shape, U shape, इनको क्या मैंने एक स्पेसिफिक हाइट के अकॉर्डिंग नहीं बनाया था, मैंने जस्ट यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करने के लिए बना लिया था। तो आप जब भी स्टेयर को यहाँ पे क्रिएट करोगे तो उनकी स्पेसिफिक साइज, उनकी स्पेसिफिक हाइट के अकॉर्डिंग ही बना के और उसके बाद स्केच की हेल्प से बहुत ही ईजिली इसी तरह से बना सकते हो। यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पे सिंपली आपकी स्टेयर भी रेडी हो गई, आपकी जो लैंडिंग थी वो भी यहाँ पे अपने आप ही बन के आ जाती है। तो यहाँ पे आपको सिंपली स्केच यानी कि टू डी ड्राइंग की जरूरत होगी, उसके बाद विद हेल्प ऑफ स्केच बहुत ही ईजिली आपके पास बन के आ जाएगी। उसके बाद अब हमारी जो लास्ट स्टेयर है यानी कि यू शेप, हम उसे जल्दी से क्रिएट करते हैं। तो हम चलते हैं लेवल वन पे। उसके बाद फिर से वही सेम प्रोसेस, हमने स्टेयर पे क्लिक किया, STAIRS BY SKETCH, और उसके बाद यहाँ पे बाउंड्री लाइन। उसके बाद अब हम यहाँ पे अपनी बाउंड्रीज को क्रिएट करेंगे, पहले इनर वाली यानी कि अंदर वाली और उसके बाद अब बाहर वाली। तो अब जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, हमने अपने STAIRS के शेप के अकॉर्डिंग अपनी बाउंड्रीज को क्रिएट कर लिया है। उसके बाद अब हमें क्या करना है, अपने राइजर्स को सेलेक्ट करना है। तो हमने राइजर पे एक बार क्लिक किया, क्लिक करने के बाद पिक लाइन को हम सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद अपने राइजर्स को एक एक बार सेलेक्ट करते जाएंगे, उन पे एक एक बार क्लिक करते चले जाएंगे। तो हम अपने सभी राइजर्स को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। तो अभी जैसा कि यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, हमने अपनी बाउंड्री लाइंस को सेलेक्ट कर लिया, अपने राइजर्स को सेलेक्ट कर लिया। जो ये पार्ट आपको यहाँ पे अभी प्लेन दिख रहा होगा, ये हमारी लैंडिंग वाला पार्ट होगा, ठीक है। उसके बाद ये स्टेयर आएगी ऊपर की तरफ, उसके बाद ये लैंडिंग का पार्ट और उसके बाद फिर ये और ऊपर की तरफ जाएगा। उसके बाद हमारी स्टेयर बन गई। अब हमें टिक करना है। टिक करने के बाद हमारी जो स्टेयर थी वो यहाँ पे हमारे पास बन के आ चुकी है। उसके बाद अब हम चलेंगे थ्री डी व्यू में। तो अब जैसा कि यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि हमारी जो स्टेयर थी हमारे शेप के अकॉर्डिंग यहाँ पे बन के हमारे पास बहुत ही इजीली आ चुकी है। ये पहली हो गई हमारी स्ट्रेट वाली, दूसरी हो गई हमारी एल शेप और तीसरी हो गई हमारी यहाँ पे यू शेप। तो सारी की सारी स्टेयर जो थी वो यहाँ पे हमारे पास बन के बहुत ही easily with the help of sketch हमारे पास बन के आ चुकी हैं। तो अगर आप टू डी ड्राइंग्स यानी कि स्टेयर की टू डी ड्राइंग को पहले ही अगर क्रिएट कर लेते हो तो आपके लिए और भी ज़्यादा ईजी हो जाएगा। लेकिन अगर आपको नहीं सही लगता है तो आप रेविट के अंदर भी यहाँ पे अपनी STAIRS को कैलकुलेट करके उसके बाद बाउंड्री वॉल और राइजर की हेल्प से यानी कि स्केच वाले ऑप्शन की हेल्प से अपनी STAIRS को यहाँ पे आप बहुत ही इजीली क्रिएट कर सकते हैं। इसी के साथ ही साथ में यहाँ पे हमारे पास STAIRS BY COMPONENT के अंदर भी स्केच का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको ये पेंसिल वाला ऑप्शन एक दिख रहा होगा, जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो हमारे पास यही सेम ऑप्शंस यहाँ पे भी आ जाते हैं, बाउंड्री, राइजर, स्टेयर पाथ। तो आपको सेम प्रोसेस यहाँ पे भी करना है, वही जो अभी हम करते आए हैं हमारी लास्ट जो थ्री स्टेयर हमने बनाई उसके साथ में। तो वही सेम ऑपरेशन आप यहाँ पे भी अगर अप्लाई करते हो तो आपकी जो स्टेयर है वो उसी तरह से बन के आपके पास बहुत ही ईजिली आ जाएगी। यहाँ पे भी हमें बाउंड्री का ऑप्शन दे रखा है, राइजर का दे रखा है, स्टेयर पाथ, यही सेम चीजें हमें बाहर भी दे रखी थी। तो आप चाहे वहां से यूज करो चाहे यहाँ से इसको यूज कर सकते हो और आप अपनी स्टेयर को बहुत ईजिली यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। For latest updates, floor plans, house design के लिए आप हमारे पेजेस को भी फॉलो कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Thank you so much.